दोस्तों आपके पास दूच वाइस हैं या तो जैसी अभी आपकी जिन्दगी चल रही है वैसे ही चलने दो और जिन्दगी काटते रहो और दूसरा ओप्शन है आक्शन लो और अपनी जिन्दगी को एक नई दिशा दो इसे वैसी बनाओ जैसी आप चाहते हो एक लाइन में चेंज लाकर अपनी पूरी जिन्दगी बदल सकते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं आपको 21 दिन का चैलेंज देने वाला हो और मेरी आपसे हाथ जोड़ कर रिक्वेस्ट है केवल 21 दिन जी हां केवल 21 दिन मेरी बताई हुई बातों पर चल कर देखो आपकी जिन्दगी स्वर्ग ना बन जाए तो कहना तो आज फिर जबरदस्त वाली बाट करेंगे आपकी लाइफ में तो लेट्स बिगिन नमबर सिक्स मेक बोडी स्ट्रॉंग पहली चीज आपका जो भी सपना हो उसको अचीव करने के लिए आपकी गाड़ी में फ्यूल होना चाहिए इन 21 दिनों में आपको काम करना है अपनी हेल्थ के उपर अगर आप मेल हो तो अपने टेस्टोस्टरोन को बढ़ाओ फील गुड हॉर्मोन को बढ़ाओ और फीमेल हो तो एस्टोजन और खुशी फील करवाने वाले हॉर्मोन की बौडी में बहुचार करवा दो अगर ऐसा जिसको करने से पसीना आता है बौडी से स्वेट निकलता हो दूसरी चीज कच्रे को जंक फूड को हाथ नहीं लगाऊंगा और हेल्थ पूड होममेड फूड ही खाऊंगा इसमें एक और इंपोर्टन चीज है जिससे आपको बहुत फायदा होगा वो है खाने को फील करो ख हेल्थ के लेवल पर ये चार काम करके देखो आपको मज़ा आ जाएगा ऐसे चेंजिज आपको बौडी में देखने को मिलेंगे कि आप हैरान हो जाओगे लेकिन क्या केवल फिजिकली फिट बनने से ही सब कुछ हो जाएगा नहीं इसके लिए आपको और भी बहुत कुछ क करता है जिसके दिमाग में लाइफ को लेकर क्लारिटी है और जो अपने अक्शन को लेकर अवेर है सवाल आता है कि आप मेंटली फिट कैसे बन सकते हैं सबसे पहली बात सोशल मीडिया का यूज कम से कम कर दो फाल्तु के आपस को डिलीट मारो टाइम को वेस्ट करने का मज पर होगी पूरा देन एनरजेटिक फील करोगे दूसरी जीज जो आप मेंटल लेवल पर कर सकते हो वो है अपनी फीलिंग्स को खाली करना मोबाइल का कैमरा चालू करो जो आपके मन में आ रहा है वो सब कुछ बग दो या कागस पर लिख दो कुछ भी जो अंदर दबाए ह वे वो से मत रखो तीसरी चीज़ बुक्स पढ़ो नॉन फिक्शन बुक्स पढ़ो चौती चीज़ खुद के साथ कम से कम एक घंटा बताओ और रात को सोने से पहले अफगरमेशन सुनो और ग्रेटफुल रहो लाइफ को ले करके ऐसा करने से आपकी एनरजी डबल हो आपको किसी और पर डिपेंड ना रहना पड़े और इससे आप में एक अलग लेवल का कॉंफिदेंस भी आएगा दोस्तों आज के टाइम में आपको इंकम के लिए जौब की कोई भी जरूरत नहीं है बस आपके पास एक ऐसी स्किल होनी चाहिए जिसे आप मार्केट कर सको और जिससे आप बिना किसी जौब किये भी पैसा कमा सकते हो ऐसे कहीं सारे फील्स हैं जिनमें आप अपना करियर बना सकते हैं अगर आप एक्स्प्लोर करोगे तो आपको बहुत सी नई उपरचुनिटीज देखने को मिलेंगी जैसे मेरा एक दोस्त कॉंटेंट राइटिं सोशल मीडिया मैनेजिंग, फोटो एडिटिंग और विडियो एडिटिंग दोस्तों इन में से विडियो एडिटिंग सबसे आसान है और एक अच्छे विडियो एडिटर की आज के टाइम में बहुत डिमांड भी है तो अगर आप भी विडियो एडिटिंग सीखना चाते ह इसके features की तो इसमें आपको कई सारी amazing features देखने को मिल जाते हैं जैसे की video presentation, video editing, screen recording, online meetings, live streaming on social media like facebook, youtube etc. recording yourself and many more other features दोस्तों इस app में आप video recording के साथ साथ उसे edit भी कर सकते हैं मतलब ये all in one app है और तो और इसकी मदद से आप अपना एक virtual 3D avatar भी बना सकते हैं दोस्तों इस app में ऐसे ऐसे features हैं जो आपकी video editing को next level पर लेकर जाएंगे तो दोस्तों अगर आप भी करना चाहते हैं अपनी video को एक बहतर तरीके से edit और बनना चाहते हो एक video editor तो wondershare demo creator का link आपको description में मिल जाएगा जल्दी से इसे download करो तो दोस्तों बढ़ते हैं हमारी next tip की तरह ताश के 52 पत्ते सभी में बराबर बाटे जाते हैं ठीक वैसे ही time universe में सभी को same दिया है लेकिन जो smartly use करेगा वो ही अपने full potential तक पहुँच पाएगा मैं आपको एक challenge दे रहा हूँ आज से आप अपने एक एक घंटे का हिसाब लगाना शुरू करिये हर एक घंटे को note करिये copy में लेखिये कि आपने पिछले एक घंटे में ऐसा क्या किया जो आपको आपके goal के नस्दीक ले जाएगा यकीम मानिये अगर आपने जिंदगी के एक एक सेकंट का हिसाब लगाना शुरू कर दिया न तो वो दिन दूर नहीं जब आपके एक एक सेकंट एक एक मिनट की कीमत हजारो लाखों में होगी टाइम से ही जुड़ी एक चीज और आती है और वो है मैं कल करूंगा वाला कीड़ा कल पर सवाल है जीना फिलाल है तोमोरो नाम की चीज अपनी लाइफ से डिलीट मार दो जो करना है आज करो अब ही करो तोमोरो को ही खत्म कर दो जिंदगी से सोचो आपके पास कवल दस दिन केवल एक दिन है केवल दस घंटे है केवल एक घंटा है इस तरह से चीज़ों को माइक्रो लेवल पर तोड़ दो खुद खुद ट्राक करो फिर देखो कैसे आपके गोल्स अछीव नहीं होते किसी ने खूब कहा है, जिसने कहा परसों, बीद गए बरसों, जिसने कहा कल, दिन गए डल, जिसने कहा आज कर रहा है राज, आज वही कल है जिस कल का आप को कल इंतजार था, Yesterday is history, Tomorrow is mystery, Today is a gift, That's why it's called present, Number 2, Change your attitude, दोस्तों इस दुनिया में attitude के आधार पर दो तरह के लोग होते हैं, attitude मतलब आप किसी set of circumstances में कैसे द्याक्त करते हैं, पहले वो जो बुरे से बुरे में भी अच्छा ढून लेते हैं और हस्ते खेलते रहते हैं लाइफ में, ग्रो करते रहते हैं, दूसरे वो अच्छे से अच्छे में भी बुरा ढून लेते हैं और रूते ही रहते हैं, एक लाइन बोलता हूं, ध्यान से सुनना, Turn your problems, turn your adversity into opportunity, problem सबकी लाइफ में हैं, बस आपको अपने देखने का नजरिया बदलना हैं, और इन 20 दिनों में आपको हर चीज में positive attitude शोप करना हैं, मैं कुछ examples देता हूं जिससे clear हो जाएगा, को कि मैं क्या कहना चाता हूं, जैसे आपके सामने कोई problem आ गई, लोगों ने आ positive attitude वाला बंदा उसी बात को अपना motivation बना लेगा और खुद को prove करेगा, आप दिमार हुए, तो इसमें भी एक बहुत अच्छी चीज चिपी है, अब से आप रोज exercise करोगे और अपनी help पर ध्यान दोगे, कुल मिलाकर आपको हर problem में क्या constructive हो सकता है, क्या आपके काम का हो सक सकते हो, उस पर ध्यान देना है, अगर आप बुरी से बुरी चीज में भी कुछ अच्छा सीख रहे हो, तो बुरे से बुरा भी अच्छा है आपके लिए, लेकिन जो अच्छा हो रहा है आपके साथ पर आपके लिये बुरा है, turn your misery, turn your weaknesses into strength, number one, आपकी growth में आपकी success में सब से बड़ा योगदान होता है आपकी सराउंडिंग का आप किस तरह के लोगों से घेरे हुए हो इसलिए ऐसे लोगों से दूर हो जाना जहां पर काम की बात कम और मज़े मस्ती की बात जादा होती है गायब हो जाओ उन जगहों से जो आपकी जणों को आपकी विल पावर को कमजोर बना रही है गायब हो जाओ उन महफिलों में से जहां करियर की नहीं लड़की बाजी की बात होती है गायब हो जाओ उन लोगों से जो बोलते तो बहुत है लेकिन जब करने की बारी आती है तो उनकी बोलती बंद हो जाती है ऐसे लोग आपकी growth को slow कर देते हैं इसलिए ऐसे लोगों से दूर हो जाना तो चलिए दोस्तों वीडियो को sum up करते हैं mentally fit बनने के लिए आपको आपकी body पर काम करना ही होगा there is no choice second thing अपने attitude में change लेकर आईए हल negative चीज में कुछ न कुछ अच्छा ढूनिये और अच्छे लोगों से खुद को surround करिये और जो लोग वीडियो को यहां तक देख रहे हैं उनके लिए gift में एक bonus tip every morning ask yourself what will I do today that will bring me closer to my goal and every night ask yourself did I do what I committed to myself in the morning तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आप अपनी वीडियो को next level edit करना चाहते हूँ वो भी कम efforts के साथ तो wonder share demo creator को description से download करना बिलकोल भी मत बूलना और आपको यह वीडियो कैसी लगी comment करके जरूर बताना और वीडियो अच्छी लगी हो तो like जरूर करना मैं मिलता हूँ आपसे next वीडियो में तब तक के लिए take care love you all